आपने कई बार ये महसूस किया होगा कि जो लोग अच्छे कर्म करते हैं, दिल के अच्छे होते हैं, उनके जीवन में परेशानियाँ ज़्यादा आती है। वहीं जो बुरे कर्म करते हैं, वे अपने जीवन में खुश रहते हैं। आखिर अच्छे कर्म करने वालों को इतनी परीक्षाएँ क्यों देनी पड़ती है? जबकि जो गलत राहों पर चलते हैं, वे अपनी लाइफ में सुखी हैं और जीवन का आनंद ले रहे हैं। इसका जवाब गीता में श्री कृष्ण ने दिया है। भगवत गीता की एक कथा के अनुसार, जब कभी अर्जुन के मन में कोई भी दुविधा होती थी तो वे श्री कृष्ण से अपने प्रश्नों के उत्तर पूछते थे। एक बार की बात है, अर्जुन के मन में एक प्रश्न उठा और जब उन्हें उसका उत्तर कहीं नहीं मिला तो वे अपनी दुविधा लेकर श्री कृष्ण के पास गए और उनसे पूछा, हे गोविंद, मुझे यह जानना है कि अच्छे लोगों के साथ हमेशा बुरा ही क्यों होता है? वहीं बुरे लोग खुश और सुखी क्यों होते हैं? अर्जुन के मुंह से ऐसी बातें सुनकर श्री कृष्ण मुस्कुराए और बोले, मनुष्य जैसा सोचता है और महसूस करता है वैसा कुछ भी नहीं होता, बल्कि अज्ञानतावश वह सच्चाई को समझ नहीं पाता है। अर्जुन ये बात समझ नहीं पाए। तब श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा, पार्थ, मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ। उसे सुनकर तुम समझ जाओगे कि हर प्राणी को उसके कर्मों के अनुरूप ही फल मिलता है। प्रकृति हर किसी को अपना रास्ता चुनने का अवसर देती है। अब ये उन पर निर्भर करता है वे धर्म की राह चुनते हैं या अधर्म की। कथा शुरू करते हुए श्री कृष्ण ने कहा, एक नगर में दो युवक रहते थे। उनमें से एक युवक व्यापारी था और ईश्वर पर बहुत आस्था रखता था। हर दिन मंदिर जाता, पूजा पाठ करता, गरीबों को दान देता। वहीं दूसरा युवक बिल्कुल विपरीत प्रवृत्ति का था। वह हर रोज मंदिर तो जाता था, पर दर्शन करने नहीं, बल्कि मंदिर के बाहर से लोगों की जूते चप्पल चुराने। उसे दान धर्म से कोई लेना देना नहीं था। एक दिन बहुत बारिश हो रही थी, इस वजह से मंदिर में कोई दर्शन करने नहीं आ पाया। मंदिर में पुजारी जी अकेले थे। ये बात जब दूसरे युवक को पता चली तो उसने सोचा ये सही मौका है मंदिर से धन चुराने का, और पंडित जी से नज़र चुराकर उसने मंदिर का सारा धन चुरा लिया। उसी समय धर्म कर्म में विश्वास रखने वाला वह युवक भी मंदिर पहुंचा। दुर्भाग्य से पुजारी जी उसे ही चोर समझ बैठे और चिल्लाने लगे। उनकी आवाज़ सुनकर और लोग इकट्ठे हो गए और उस भले युवक को बहुत मारा। किसी तरह उन लोगों से बचकर जब वह वहां से निकला तो रास्ते में पत्थर से टकरा गया और घायल हो गया।
फिर वह व्यापारी लंगड़ाते हुए घर जाने लगा तो रास्ते में उसकी मुलाकात उसी चोर से हुई जिसने मंदिर से धन चुराया था। उसने कहा, आज तो मेरी किस्मत चमक गई, एक साथ इतना सारा धन मिल गया। ये सब देखकर वह भला व्यापारी बड़ा दुखी हुआ और घर पहुंचकर उसने घर में लगी भगवान की सभी तस्वीरें, मूर्तियां आदि हटा दी। समय बीतता गया और एक दिन उन दोनों युवकों की मृत्यु हो गई। मरने के बाद जब दोनों यमराज की सभा में पहुंचे तो भला व्यक्ति उस चोर युवक को देख क्रोधित हो गया और यमराज से पूछा, मैंने जीवन भर अच्छे कर्म करे, दान धर्म किया, पर फिर भी मैं अपने जीवन में सदा दुखी रहा। इन सब के बदले मुझे अपमान और दर्द ही मिला। वहीं यह व्यक्ति जो बुरे कर्म करता था उसे अपार धन दौलत व सुख मिले। आखिर ऐसा भेदभाव क्यों? तब यमराज बोले, तुम गलत समझ रहे हो। जानते हो, जिस दिन तुम उस पत्थर से टकराए थे वो दिन तुम्हारे जीवन का आखिरी दिन था, पर तुम्हारे अच्छे कर्मों की वजह से तुम्हारी मौत सिर्फ एक छोटी सी चोट में बदल गई। और तुम इस दुष्ट युवक के बारे में जानना चाहते हो? दरअसल इसके भाग्य में राजयोग था, मगर इसके कुकर्मों और अधर्म की वजह से वह सिर्फ एक छोटी सी धन की पोटली भर रह गया। कथा सुनाने के बाद श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा, पार्थ, क्या अब तुम्हें तुम्हारे प्रश्न का उत्तर मिल गया है? ऐसा विचार करना कि भगवान तुम्हारे कर्मों को देख नहीं रहे, ये बिल्कुल भी सत्य नहीं है। भगवान हमें कब, क्या व किस रूप में दे रहा है, मनुष्य उसे कभी समझ नहीं पाता। इसीलिए अच्छे कर्म करते रहो, क्योंकि उसका फल हमें ज़रूर मिलता है। किसी के द्वारा किया गया कर्म बेकार नहीं जाता है, चाहे वो अच्छा हो या बुरा।